नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं साइड चेन के बारे में। आपने कई सारे वीडियो में सुना भी होगा साइड चेन के बारे में, आखिर साइड चेन होता क्या है। तो जब हम कोई भी एक ऐसे बीट को बना रहे होते हैं जहां पे हमारे किक और बेस को एक साथ में प्ले करना होता है, तो उसमें ये प्रॉब्लम आ जाती है कि जहाँ पे हमारा किक बजता है वहीं पे हमारा बेस का भी साउंड आता है, तो ना तो हमारा बेस का साउंड क्लियर सुनाई दे पाता है और ना ही किक का साउंड। तो हम करते क्या हैं, उन दोनों को साइड चेन कर देते हैं। तो जब हम साइड चेन कर देंगे तो जहाँ पे हमारा किक का साउंड आएगा तो वहाँ पे हमारा बेस का जो साउंड होगा वो दब जाएगा। उसके बाद में जैसे ही किक का साउंड प्ले होकर के निकल जाएगा या फिर बंद हो जाएगा, उसके तुरंत बाद हमारा बेस का साउंड ओपन हो जाएगा, यानी कि वो साउंड करना स्टार्ट हो जाएगा। इसमें ये फ़ायदा होगा साइड चेन करने से कि हमारा किक का भी साउंड बिल्कुल क्लियर साउंड करेगा और हमारे बेस का भी साउंड बिल्कुल क्लियर आएगा। तो इसी को हम साइड चेन बोलते हैं। तो अब हम आपको बताते हैं कि कैसे साइड चेन करना है। तो हमने यहाँ पे एक किक ले ली, ये हम दूसरी किक ले लेते हैं और इसका जो साउंड है अपने हिसाब से थोड़ा सा कम रखिएगा। उसके बाद में इसको हम लगा देंगे अपने वन टू थ्री फोर बीट पर, हमने डाल दिया। और फिर उसके बाद में इनको हम लूप कर देंगे। लूप करने के बाद में इनका जो बीपीएम है वो हम लगभग रखेंगे नब्बे के अराउंड। अभी आपको किक सुनाई दे रहा होगा। उसके बाद में हम इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे, ट्रैक के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये डायरेक्ट चला जाएगा हमारे मिक्सर पे। यानी कि किसी भी सैम्पल्स को अगर आप साइड चेन करना चाहते हो तो आपको इनको मिक्सर पे डालना ज़रूरी होगा। आप यहाँ पे भी क्लिक करके उनको मिक्सर पे डाल सकते हो, या फिर अगर आप एरो के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है route to free mixer track, इस पर क्लिक करोगे तो कोई भी सैम्पल्स होगा वो आपका मिक्सर ट्रैक पे चला जाएगा। उसके बाद में अब यहाँ पे एक बेस का प्लगइन से ले लेते हैं, पैटर्न वन पे ही लेंगे, प्लस पे क्लिक करेंगे। बेस के बहुत सारे प्लगइन्स हैं तो आप कोई भी ले सकते हो। हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं थ्री एक्स ओ एस सी, ये ले लिया। यहाँ पे जाएंगे सबसे पहले इसको भी हम राउट कर देंगे अपने मिक्सर ट्रैक पे। हमने राउट कर दिया, इसको कट कर देंगे। कट करने के बाद में अब आएंगे यहाँ पे पियानो रोल पे। पियानो रोल पे चले गए। यहाँ पे हम जाएंगे, नोट पे क्लिक करेंगे, जो सबसे अच्छा बेस्ट साउंड होगा बेस का वो हम लेंगे, इसी को ले लेते हैं और इसको हम चारों बीट पे डाल देते हैं जहाँ जहाँ पे हमारा किक है। बेस किक साथ में सबसे ज़्यादा यूज होते हैं हिप हॉप टाइप के जो बीट होते हैं वहाँ पे यूज होते हैं। तो इसे हमने अपने प्लेलिस्ट पे डाल दिया और अभी हम सुनते हैं इनको।
अगर आप हेडफोन का यूज नहीं कर रहे हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हेडफोन का यूज ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो हेडफोन में ही हो सकता है। हेडफोन में जब सुनोगे तभी आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा। अगर आप ऐसे सुन रहे हो तो शायद आपको किक का साउंड सुनाई दे जाएगा, लेकिन अगर आप बेस को सुनना चाहते हो तो इसके लिए आपके पास या तो अच्छे स्पीकर होने चाहिए या तो आपके पास एक अच्छा सा हेडफोन होना चाहिए। उसके बाद में अभी अगर हम इन दोनों को सुनते हैं एक साथ तो हमारा किक का भी साउंड और बेस का भी साउंड बिल्कुल एक साथ में मिक्स होके बज रहे हैं, यानी कि क्लियर साउंड नहीं आ रहे हैं। तो इनको हम ऐसा क्या करें जिससे हमारा जब किक का साउंड आए, जैसे कि यहाँ पे जब किक का साउंड बजे तो हमारा बेस कम हो जाए और उसके बाद में हमारा जब किक का साउंड ख़त्म हो जाए फिर हमारा बेस स्टार्ट हो जाए। ऐसा हम चारों के साथ में ही करेंगे, जिसको हम साइड चेन बोलते हैं, साइड चेनिंग करना। तो अब हम जाएंगे अपने मिक्सर ट्रैक के ऊपर, जो कि मैंने दोनों को डाल के रखा था। तो हम यहाँ पे जाएंगे, किक पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो इसको हम राउट, इसको जो हम साइड चेन करना चाहते हैं अपने बेस को, तो यहाँ पे हमें राइट क्लिक करना है। यहाँ पे आ जाते हैं side chain to this track, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। ये इसके साथ में राउट तो हो चुका है। अब हम यहाँ पे आएंगे अपने बेस प्लगइन्स पे और यहाँ पे हम एक प्लगइन से ले लेंगे फ्रूटी लिमिटर, जो कि एक कंप्रेसर है और इसी से हम किसी भी चीज़ को साइड चेन कर सकते हैं। थोड़ा सा बड़ा किए। अब हम आते हैं कंप्रेसर के ऊपर। कंप्रेसर को हमने इनेबल कर दिया। उसके बाद में क्या करेंगे, यहाँ पे देखो लिख के आ रहा है साइड चेन। अगर शायद ना दिखाई दे रहा होगा तो आप अपने एफ एल स्टूडियो के अंदर जा करके इसको ओपन कीजिएगा, यहाँ पे आ जाएगा साइड चेन। यहाँ पे अगर आप राइट क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा किक। हम बेस को साइड चेन कर रहे हैं किक के साथ में, यानी कि हम इसको अगर इस पर क्लिक कर देंगे तो हम अपने साइड चेन तो कर दिए किक के साथ में, लेकिन अभी ये काम नहीं करेगा। अब हम आते हैं अपने इस कंप्रेसर के ऊपर, फ्रूटी लिमिटर। तो इसमें क्या है कि यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे, जैसे कि थ्रेशोल्ड है, नी है, रेशियो है। तो हमें सबसे ज़्यादा जो काम करना है वो थ्रेशोल्ड और नी के ऊपर काम करना है, जो के एन डबल ई का जो यहाँ पे दिखा दे रहा है उसके ऊपर। तो अभी हम सबसे पहले सुनते हैं। हमने पॉज किया। अभी जो आप ये देख रहे हो इसके अंदर आपका किक भी मिक्स है और आपका बेस भी मिक्स है, दोनों, क्योंकि दोनों एक साथ में लेयर होके बज रही हैं। हमने साइड चेन किया, लेकिन अभी हम इसको थ्रेशोल्ड को सेट नहीं किया। जब तक हम थ्रेशोल्ड को और नी को सेट नहीं करेंगे तब तक हमारा किक और बेस बिल्कुल एक साथ में बजते ही रहेंगे। तो अभी देखो बिल्कुल ऐसा आएगा यहाँ पे। अब हम क्या करेंगे, हम थ्रेशोल्ड पहले नी को यहाँ पे करते हैं लगभग 80 से 85% तक, और फिर हम थ्रेशोल्ड को कम करेंगे। यहाँ पे देखिए थ्रेशोल्ड को हम कैसे कम कर रहे हैं।
अगर आप बिल्कुल ज़ीरो कर दोगे, अगर आप इस थ्रेशोल्ड को बिल्कुल ज़ीरो कर दोगे तो क्या होगा कि आपका बेस का साउंड सुनाई ही नहीं देगा, कुछ भी साउंड नहीं सुनाई दे रहा है। तो हमें थ्रेशोल्ड को लगभग सुन करके जितना अच्छा लग रहा है हमारा बेस का साउंड, जितना हमारा किक का साउंड दबा रहा है हमारे बेस को, और बेस हमारा खुल के बजेगा जहाँ से, वो चीज़ हमें सुनने में अच्छा लग रहा है या नहीं लग रहा है, उसको सुनते हुए और यहाँ पे उनके मीटर को या फिर फ्रिक्वेंसी को हमें देखते हुए इसके थ्रेशोल्ड के नोब को कम ज़्यादा करना है। इसको हमने पॉज कर दिया। आखिर अभी हमने किया क्या है, थ्रेशोल्ड को सेट किया, नी को सेट किया, यानी कि यहाँ पे आप देख रहे होगे, यहाँ पे आप देखिए ये जो आपको बैंगनी कलर का जो आपको दिखाई दे रहा है, ये ऊपर से नीचे किक को, यानी कि किक जो है वो नीचे की तरफ आ रहा है, किक का साउंड आ रहा है, वहाँ पे आपका बेस पूरी तरीके से यहाँ पे ख़त्म हो जा रहा है। अगर आप थ्रेशोल्ड को नीचे करोगे, देखो यहाँ पे नीचे कर दोगे थ्रेशोल्ड को, तो ये बेस को और दबाएगा, तो बिल्कुल आपका किक ही यहाँ पे बजेगा, बेस का साउंड जहाँ पे किक आएगा वहाँ पे आपका बेस नहीं आएगा। और जो आप वाइट वाइट देख रहे हो ये आपका बेस है, जो ब्लू कलर का दिख रहा है यहाँ पे बेस बिल्कुल पूरी तरीके से रिमूव है। हम चाहते हैं बेस को थोड़ा सा और कम करें। अब यहाँ पे देखोगे तो बेस यहाँ पे पूरी तरीके से यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। ये जो आप वाइट कलर का देख रहे हो यहाँ पे वाइट कलर का, ये आपका बेस है। और जो आपको बैंगनी कलर देख रहे हो ये किक ऊपर से नीचे की तरफ बेस को दबा रहा है, यानी कि जहाँ पे आपका किक आएगा वहाँ पे आपका बेस नहीं रहेगा, सिर्फ आपका किक ही किक का साउंड यही यहाँ पे सुनाई देगा आपको। जब आपका किक का साउंड बज करके जब निकल जाएगा, जब ख़त्म हो जाएगा, तब आपका यहाँ पे बेस स्टार्ट होगा। जैसे कि यहाँ पे आप वाइट कलर का देख रहे हो। अगर इसको बिल्कुल पूरी तरीके से हम जीरो कर देंगे तो बेस का साउंड बिल्कुल पूरी तरीके से ख़त्म ही हो जाएगा। अभी देखिएगा, आप यहाँ पे देखिए, ये पूरी तरीके से बिल्कुल बैंगनी कलर का हो गया, यानी कि यहाँ पे पूरी तरीके से आपका बेस ख़त्म ही हो चुका है। और जो वाइट कलर का दिखाई दे रहा है आपको वो बेस है, बिल्कुल हल्का सा। तो हमें इतना भी थ्रेशोल्ड को कम नहीं करना है।
अब यहाँ पे देख सकते हो ये हमारा बेस भी अच्छे से सुनाई दे रहा है, हमारा Kick का साउंड भी अच्छे से सुनाई दे रहा है, क्योंकि मैंने इनको साइड चेन कर दिया, थ्रेशोल्ड को भी मैंने यहाँ पे सेट कर दिया और नी को भी मैंने यहाँ पे सेट कर दिया। तो इस तरह से आप किसी भी Kick को अपने बेस के साथ में साइड चेन कर सकते हो। जब आप कभी इस तरह से करोगे तो आपका ट्रैक बिल्कुल अच्छे से सुनाई देगा, आपका Kick भी अच्छे से साउंड करेगा और आपका बेस भी अच्छे से साउंड करेगा। बहुत सारे लोगों की जब प्रॉब्लम हो जाती है कि Kick और बेस जब एक साथ में बजते हैं तो उनका साउंड क्लियर नहीं हो पाता है, ना तो Kick का साउंड ना ही बेस का साउंड। तो आप अगर सेट यहाँ पे साइड चेन करोगे तो क्लियर तरीके से आपका Kick का भी साउंड सुनाई देगा और आपके बेस का भी साउंड। तो दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।